इंदौर नगर निगम कर्मी और एक वकील के बीच में सोमवार शाम को विवाद हो गया। मामला सामने आया जहां कोर्ट परिसर में हुए विवाद के बाद नौबत हाथापाई पर आ गई। मामले में निगमकर्मी द्वारा वकील के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने की बात भी कही गई।
इंदौर नगर निगम द्वारा रोको टोको अभियान के तहत मास्क नहीं लगाने वाले लोगों को टोका जा रहा है। इसी के तहत सोमवार शाम को जब निगम कर्मी जिला कोर्ट पहुंचे तो एक वकील को जब निगम कर्मी ने मास्क लगाने को कहा तो वकील द्वारा मास्क लगाने की बात कही गई और निगम कर्मियों को वहां से जाने को कहा। इस बीच बातों बातों में दोनों पक्षों में विवाद हो गया, जहां निगम कर्मियों का आरोप है कि उनके एक साथी को वकीलों ने दो चांटे जड़ दिए। वहीं वकील के मुताबिक निगम कर्मी गुंडागर्दी पर उतर आए और बिना आइडेंटिटी कार्ड, बेंच या किसी ड्रेस कोड के कोर्ट में आते ही बहस करने लग गए और विवाद पर उतारू हो गए। इंदौर से ब्यूरो राकेश सच्चर के साथ सतीश शर्मा की रिपोर्ट।
वकीलों वकील साहब बैठे थे, उनको मास्क पहनने की हिदायत दी थी, तो उन्होंने बोला कि चलो जाओ निकलो। मैंने सर इस तरीके से मत बोलिए, हम भी हिदायत दे रहे हैं आपको, बट उन्होंने लेके बदतमीजी करी और हमारे एक साथ वाले को दो लपड़ मार दिए सभी ने मिलके, और हमारे साथ झुमा।
मास्क लगाए, टेक अवे है ना, यहाँ से बैठ के ना खाएं। दुकान पे भी बैठ के खिलाइए मत आप लोग, मास्क लगा के रखें। कोरोना प्रोटोकॉल का पालन करें, हम लोग सब मास्क लगा के रखें, आपकी हमारी सबकी जिम्मेदारी है। घर आने का मास्क लगा के रखें, नहीं घर ले जाके खाना है, यहाँ नहीं खाना है। आग्रह है आप लोगों से, घर ले जाके खाइए, यहाँ बैठ के मत खाइए। और मान लो मास्क लगाइए, कोरोना से बचाव मास्क ही है, मास्क लगा के रखें, मास्क उतारे ना, मास्क लगाइए। और यहाँ पे बैठ के खाना अलाउ नहीं है, टेक अवे है, यहाँ पे बैठ के क्यों खा रहे हैं आप लोग? अगर आप लोग ही इस समय नहीं सुरक्षित रहेंगे तो इंदौर कैसे सुरक्षित रहेगा? मेरी रिक्वेस्ट है आप लोगों से, थोड़ा सा अभी इंदौर को हम सबको मिलके सुरक्षित रखना है। मास्क लगा के रखें, खाने को टेक अवे ले जाएं, खाने को अपने घर पे।
नगर निगम द्वारा ऐसा विवाद किया गया कि मैं और मेरे बड़े पापा जो एडवोकेट हैं, हम बैठे हुए थे दोनों टेबल पे, हम दोनों के प्रॉपर मास्क लगे हुए थे। बाकी उनके द्वारा आके बोला गया कि आप मास्क नहीं लगाए हुए हो, आप मास्क का वो सोशल डिस्टेंसिंग का फॉलो नहीं कर रहे हो। हमारे द्वारा ये बोला गया कि हम कर रहे हैं, मास्क लगा हुआ हमारा। उसके बाद उन्होंने मास्क फेंका। उसके बाद बड़े पापा के साथ जो मेरे एडवोकेट हैं उनके साथ गाली गलौज करी, अभद्र व्यवहार करा। और उसके बाद यहाँ पर वो बोल के गए कि हम तुम्हारे ऊपर एक अगर आप लीगल एक्शन जो थी, हमने बोला कि आप चले जाइए यहाँ से, तो उनके द्वारा बोला गया कि हम आपके खिलाफ एक झूठा प्रकरण आपके खिलाफ हम दर्ज करा देंगे।
क्या लगता है नगर निगम क्या लोगों के संग बदतमीजी कर रही है,
नगर निगम लोगों के साथ बदतमीज़ी कर रही है। अगर आप मास्क का बोलें तो आप पहले समझाइश दें, आप उनको पहने बोलें कि आप मास्क पहने प्रॉपर तरीके से और प्रॉपर तरीके से आप सोशल डिस्टेंसिंग फॉलो करें। बाकी नगर निगम द्वारा ये करा जा रहा है कि वीडियो मोबाइल निकाल लेते हैं, मोबाइल निकाल के वीडियो बनाने के बाद लोगों को बोलते हैं कि आपका चालान बनाना। अगर आदमी पानी पीना है तो वो मास्क उतार के ही पहनेगा, उतार के पहनेगा। यहाँ पर भी दो के ऐसे बनाए गए कि वो पानी पीते पीते उनका चालान बना दिया। अगर आदमी मास्क हटा के ही पानी पिएगा।
तो क्या लगता है नगर निगम की गुंडागर्दी है सीधी सीधी?
नगर निगम थोड़ा कर रही है गुंडागर्दी। मतलब मेरा ये कहना है कि आप बहुत अच्छे, आपने इंदौर को पाँच चार साल नंबर वन बनाया है, उसके बाद भी अगर आप अगर ऐसा करते हैं, अभद्र व्यवहार करते हैं तो जनता आपके खिलाफ होगी, क्योंकि आप मत करिए ऐसा।
अभी क्या हुआ इस मामले में?
अभी इस मामले में ये हुआ कि जो कोर्ट के कर्मचारी और जो जिला न्यायाधीश थे उनके द्वारा बोला गया है कि आप आपसे समझौता हो गया है। उन्होंने बोला कि कोई कार्रवाई नहीं कर रहे, ना मेरे द्वारा ना नगर निगम के द्वारा।
नगर निगम का ड्रेस में आए थे या
नगर निगम विदाउट ड्रेस थी, ना उनके पास बेस था ना आइडेंटिटी कार्ड था।
सीधे आते से धमका बदतमीजी भी कर क्या आपका नाम बताइए?
आते से ही सीधे उन्होंने बदतमीजी अभद्र व्यवहार करा। मेरा नाम नवाजिश खान।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।